Hello class second, I am your Poonam ma'am and today we are going to read lesson number 7, The Pigeon Party, means कबूतरों की party. This poem is written by Chitra Padmanabhan. Okay. So students, जैसा कि आपको इसके नेम से ही पता पड़ रहा है कि कबूतरों की पार्टी आ, पार्टी आप सब लोगों ने की होगी और आप लोगों को बहुत मज़ा आता होगा, बहुत एंजॉय करते होंगे आप अपनी पार्टी में। आ, लेकिन इस पोयम में आपको बताया है कि कबूतरों की पार्टी के बारे में बताया है कि कबूतर कैसे पार्टी करते हैं। Okay, before we start this chapter let me see its new words on page number 57. So students, first word is hatched. Hatched means comes out of an egg. Hatched means किसी अंडे से बाहर निकलना। आप सबको पता होगा कि जो बर्ड्स के बेबी हैं वो किस में से निकलते हैं? एग में से निकलते हैं। तो जब वो एग फूट करके उसमें से बेबी बाहर निकलता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? Hatching. Okay, second word is rocked. Rocked means move to and fro, means इधर उधर मूव करना। Okay, third is looked in the eye. Looked directly at someone without fear or shame. तो लुक्ड इन the आई का मतलब है सीधा किसी की आंखों में देखना बिना किसी डर या बिना किसी शर्म के। Okay, now next word is showers. Here showers means dropping. यहाँ पे शॉवर्स का क्या मतलब है? ड्रॉपिंग यानी आ, कुछ कोई चीज गिराना। Okay, droppings means solid waste matter of birds and animals. Means birds या एनिमल्स का जो सॉलिड वेस्ट निकलता है, जो चीज मीन्स कि आप कह सकते हैं कि उनकी जो पॉटी होती है उसी को ड्रॉपिंग्स कहते हैं। Next word is splattered. Splattered means splashed with a liquid. किसी लिक्विड से इधर उधर छींटे मारना, that is splattered. Okay, let we start the poem. Students, take out your books and read with me. 20 noisy pigeons had a party last night. The last egg had hatched. The youngest one was out. तो स्टूडेंट्स, इसमें क्या बताया आपको कि ट्वेंटी नॉइजी पीजन्स, बीस नॉइजी मीन्स शोर मचाने वाले, तो बीस शोर मचाने वाले कबूतरों ने लास्ट नाइट को एक पार्टी की। As you as you can see students in this picture, ये जो पीजन्स हैं ये कर रहे हैं पार्टी। लेकिन ये पार्टी क्यों की थी कबूतरों ने? यस, ये पार्टी इसलिए की थी क्योंकि जो उनका लास्ट एग था वो हैच हो गया था। हैच मीन्स वो फूट गया था और उसमें से क्या बाहर आया? यंगेस्ट वन वॉज आउट। उनका जो सबसे छोटा कबूतर था वो बाहर निकला था। They rocked the TV wires and looked the kitten in the eye. तो जो पीजन्स थे वो टीवी की वायर्स पे रॉक कर रहे थे। रॉक मीन्स इधर उधर मूव कर रहे थे और उन्होंने क्या किया? As you can see students, ये किटन की जो आइस हैं इसमें डायरेक्टली देखा, बिना किसी डर के, बिना किसी शर्म के किटन की आइस में कबूतर देख रहे हैं। They splashed in the pool, the kitten's water bowl. As you can see students, कबूतर क्या कर रहे हैं? पूल में स्प्लैश कर रहे हैं। पानी के जो छींटे उड़ाते हैं ना, मस्ती करते हैं, उसी को स्प्लैश बोलते हैं। आप लोग भी पूल में नहाने जाते होंगे तो इसी तरीके से करते होंगे स्प्लैशिंग। तो जो ये कबूतर हैं ये स्प्लैश कर रहे थे, पानी के छींटे उड़ा रहे थे पूल में। लेकिन इनका लिए ये पूल क्या था? ये पूल वो ही किटन का वाटर बाउल है जिसमें ये किटन है वो पानी पीती है इस बाउल में, वो ही इनका स्विमिंग पूल था। Okay, next page. And then they had a contest who showers more droppings on the clothes line. और उसके बाद में क्या हुआ, उन्होंने पूल में तो मस्ती कर ली, अब उसके बाद में उन्होंने क्या मस्ती करने की सोची, उन्होंने सोचा कि एक कॉन्टेस्ट रखा उन्होंने। वो कॉन्टेस्ट क्या था कि clothes line, clothes line means ये आपकी ममा भी आ, कपड़े सुखाती है रस्सी पे, तो ये होती है क्लोथ्स लाइन जिसपे कि हम कपड़े सुखाते हैं। तो कबूतरों ने ये कॉन्टेस्ट रखा कि कौन सबसे ज्यादा ड्रॉपिंग्स क्लोथ लाइन पे गिराएगा, कपड़ों की जो रस्सी है उस पे सबसे ज्यादा ड्रॉपिंग्स कौन करेगा। ड्रॉपिंग्स का मीनिंग मैंने आपको न्यू वर्ड्स में बता दिया है।
Next, it must have been a good party, many must have won. तो ये जो उनकी पार्टी थी वो अच्छी पार्टी रही होगी, उन्होंने बहुत मस्ती की होगी और इस कॉन्टेस्ट में बहुत सारे जो कबूतर हैं वो जीते होंगे। For the clothes were splattered with the proof of the fun.
इस चीज़ का क्या प्रूफ है कि उन्होंने बहुत म-, मस्ती की, बहुत फन किया? इस चीज़ का प्रूफ था वो जो उन्होंने कपड़ों के ऊपर गंदा किया था, वो ही इस चीज़ का प्रूफ था।
So I hope student you like this poem and you understood this poem. Okay, in our next class we will do its comprehension part. Till then, bye.